Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं Haleema Sadia आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आप TAG TV के यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए और डोनेट के बटन को क्लिक करके हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आज के शो में बातचीत होगी मिडिल ईस्ट की जंगी सूरत हाल पर, लबनान में हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह की हलाकत के बाद वाली सूरत हाल पर। तो बातचीत का आगाज़ करते हैं हम मिडिल ईस्ट की जंगी सूरत हाल से। इसराइल ने हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह को बैरूत में हलाक कर दिया। आप इसराइल के इतने बड़े ऑपरेशन को कैसे देखते हैं और क्या इससे इस्लामी जहाद को धचका लगा? क्या आप समझते हैं कि इस्लामी जहाद था जिसके अगेंस्ट ये हुआ?
बिल्कुल, हसन नसरुल्लाह तो इस्लाम के नाम पर ये जिहाद कर रहे हैं। In his leadership of Hezbollah for the past 32 years और जो ये हिज़बुल्लाह तंजीम है ये इससे भी पुरानी है। तो ये तो इस्लाम के नाम पे जिहाद कर रहे हैं और इसमें सिर्फ हसन नसरुल्लाह को ही या हिज़बुल्लाह को ही ये एक तरह से डेथ वारंट नहीं मिला, बल्कि ये इस्लामिक जिहाद से एफिलिएटेड जितनी वर्ल्ड वाइड तंजीमें हैं उनको धचका लगा है। क्योंकि इसराइल ने एक वाज़े तौर पर मैसेज दिया है कि भाई आपका जो इस्लामी जहाद के नाम पे जो जोश व जज्बा है और उसके पीछे जो आपका कारोबारी ये सारे का सारा जहादी मशीनरी है, ये हमने अब आपकी तबाह कर दी है नफ्सियाती तौर पर और अमली तौर पर भी काफ़ी हद तक। अब अगरचे हिज़बुल्लाह की जो अब रह जाने वाली, ज़िंदा रह जाने वाली लीडरशिप है, वो धमकियां दे रहे हैं कि हम देख लेंगे, इसराइल को तबाह कर देंगे। वो पहले भी कह रहे हैं during the past thirty five forty years. तो हशर देख लीजिए कि ये अपनी उस बिल्डिंग में मौजूद थे और उसके जो बेसमेंट, जो नीचे बंकर उन्होंने बनाए हुए थे, वहाँ पे मौजूद थे, मगर इसराइल के खौफनाक और शदीद हमले ने न सिर्फ हसन नसरुल्लाह को हलाक कर दिया, बल्कि कई लीडरों को और भी जो उनकी मरकज़ी टीम थी उनको भी बर्बाद कर दिया। और नफ्सियाती तौर पर हिज़बुल्लाह को भी, हमास को भी और पूरी ये जो इस्लामिक जहाद की मेंटालिटी है उस सब को शटर कर दिया है।
यानी उन्होंने बेसिकली ये मैसेज दिया है कि you are not out of our access, whoever, wherever, whatever, we can take care of ourselves.
जी देखिए, इससे पहले ये जो हमला हुआ जिससे हसन नसरुल्लाह की हलाकत हुई, बैरूत में, सीरिया में इसराइल ने पेजर्स के ज़रिए धमाके किए, वॉकी टॉकी के ज़रिए धमाके किए। ये सारे के सारे लीडर अपने मोबाइल फ़ोन छोड़ के भाग गए। इनको ये ख़दशा था कि कहीं इनके मोबाइल फ़ोन न ब्लो अप हो जाएं। इनके मोबाइल फ़ोन्स पे भी इसराइल ने किसी तरह से समहाउ मैनेज वो किया, मैसेजेस भेजिए। इनका ये जो ख्याल था कि हम तलवारें लेकर, हम ग्रेनेड लेके, हम कलाशनिकोफ लेके बहुत बड़ा जहाद कर सकते हैं, तो इसराइल ने इनको बताया कि नहीं, अब टेक्नोलॉजी और पावर हमारे हाथ में है। तो ये बहुत बुरी तरह शैटर्ड हुए हैं। इसराइल ने बहुत ना सिर्फ खौफनाक मैसेज दिया है, बल्कि अब तक जो हमास गज़ा में इसराइल ने ऑपरेशन किया है उसमें भी इनके हज़ारों लोग मारे जा चुके हैं। यहाँ लबनान में भी अभी ये गुज़िश्ता एक हफ़्ते के दौरान इनके सैकड़ों लोग मारे जा चुके हैं और ये नफ्सियाती तौर पर बिल्कुल बर्बाद हो गए हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि इनको बहुत बड़ा धचका लगा है और ये अब मिलिटरीली भी, साइकोलॉजिकली भी इस काबिल नहीं रहे कि ये उस तरह बदमाशी या जहाद कर सकें जिस तरह ये कर सकते थे।
आज का बिला तकल्लुफ़ शो Tahir Gora और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पेट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के जरिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.